हेलो फ्रेंड, मैं Anand Raj आप सबों के बीच। देखिए आज हम बहुत V V I question लेंगे। देखिए बी एस सेकेंड ईयर में आपका जो कोर्स टेन है उसके यूनिट में जो क्वेश्चन है कि सामावेशी शिक्षा अंतर्गत एक शिक्षक किस प्रकार से समुदाय आधारित शिक्षा को बढ़ावा दे सकता है। देखिए बहुत V V I question है, समझे। देखिए एक क्वेश्चन दो हज़ार उन्नीस में भी पूछा हुआ है, समझे, तो इक्कीस में आने की संभावना है, समझे। देखिए आपका क्वेश्चन है कि समावेशी शिक्षा अंतर्गत एक शिक्षक किस प्रकार से समुदाय आधारित शिक्षा को बढ़ावा देता है, यानी how can a teacher under inclusive education promote community based education. देखिए समुदाय आधारित शिक्षा क्या होता है। देखिए पहले सिंपल लैंग्वेज में समझिए कि समुदाय आधारित शिक्षा क्या होता है। देखिए इसी को हम समझा सामुदायिक शिक्षा भी कहते हैं। देखिए अभी बाढ़ का समय है तो देखिएगा बाढ़ के समय में देखिएगा कि एक जब मतलब गांव में जब बाढ़ ज़्यादा आ जाता है एक सामुदायिक किचन चलाया जाता है, समझे, या कोरोना में भी चलाया गया था। तो मतलब सामुदायिक किचन का मतलब कि उसमें कोई भी आदमी जाके क्या कर सकता है कि भोजन कर सकता है। मतलब एक फिक्स एरिया में समुदाय का मतलब क्या था कि एक फिक्स एरिया में रहने वाले जितने भी लोग हैं क्या है एक समुदाय के हैं, समझे। तो कहने का यहाँ मतलब हुआ कि सामुदायिक शिक्षा का मतलब हुआ, इसी को समुदाय आधारित शिक्षा भी कहते हैं, जिसमें जो वहाँ के लोग अपने विकास के लिए या मतलब अपने सम, मतलब समाज के विकास के लिए मतलब एक शिक्षा मतलब एक मान लीजिए शिक्षा का एक व्यवस्था कर दी, उसी को हम लोग क्या कहते हैं समुदाय आधारित शिक्षा। देखिए आगे हम प्रस्तावना में बताएंगे, आप पूरा समझ जाइएगा, समझे। देखिए प्रस्तावना में क्या लिखा हुआ है, हम जानते हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी। देखिए अरस्तु कहा था कि जो मनुष्य होता है सामाजिक प्राणी, तो वही कह रहा है कि हम जानते हैं कि मनुष्य क्या है, सामाजिक प्राणी है, जिसका जन्म कोई ना कोई समाज में अवश्य हुआ। देखिए मनुष्य है तो कोई ना कोई समाज में उसका जन्म जरूर हो गया। तो वही लिखा है कि हम जानते हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है जिसका जन्म कोई ना कोई समाज में अवश्य हुआ है। समुदाय बालक की शिक्षा का एक महत्वपूर्ण सक्रिय तथा अनौपचारिक अनौपचारिक साधन। देखिए एक औपचारिक होता है, एक अनौपचारिक। तो औपचारिक का मतलब होता है जैसे फॉर्मल होता है जो स्कूल में एक मतलब एक फिक्स टाइम में हम शिक्षा ग्रहण करते हैं, इसके लिए एक मार्कशीट मतलब आप पास कर जाइएगा तो मार्कशीट मिलेगा, जिसके लिए एक टाइम टेबल फिक्स होता है, सिलेबस फिक्स होता है, तो उसको बोलते हैं स्कूल में जो हम लोग प्राप्त करते हैं वो होता है औपचारिक शिक्षा। अनौपचारिक शिक्षा होता है जिसके लिए कोई टाइम फिक्स नहीं, जब जब चाहे तब पढ़ सकते हैं, तो वो होता है अनौपचारिक शिक्षा। हम तो वही कह रहा है कि समुदाय बालक की शिक्षा का एक महत्वपूर्ण सक्रिय तथा अनौपचारिक साधन है। मतलब जब भी मतलब मान लीजिए आपके समुदाय में जिस समुदाय में रहते होंगे तो कोई मान लीजिए कोई बड़े बुजुर्ग हो गए, बोलेंगे कि हाँ आप तुमको जब समय मिलेगा आके हमसे पूछ लेना, जितने भी उस समुदाय के आदमी होंगे, तो वो समुदाय आधारित शिक्षा हुआ, समझे। तो वही कह रहा है कि समुदाय बालक की शिक्षा का एक महत्वपूर्ण सक्रिय एवं अनौपचारिक साधन है। जिस प्रकार समुदाय भी बालक के व्यवहार में जिस प्रकार से परिवर्तन करता है कि वह उस समूह के कार्यों में सक्रिय रूप से भाग लेने योग्य बन जाता है जिसका वह सदस्य होता है। देखिए कहने का मतलब हुआ कि आप जिस मतलब समुदाय का सदस्य होंगे तो जो समुदाय होता है क्या करता है कि बालक के इस प्रकार से व्यवहार में परिवर्तन करता है कि वो उस समूह के कार्य में सक्रिय रूप से भाग ले, मतलब अपने समाज के विकास के लिए बार बार सोचने लगता है जिसका वह सदस्य होता है। मान लीजिए आप जिस समाज का सदस्य होंगे उसी के बारे में ना सोचिएगा, उसी के ना आप अति मतलब क्या बोलते हैं कार्य में मतलब सक्रिय रहिएगा, समझे। तो वही कह रहा है। फिर आगे लिखा है इसीलिए यह कहावत अभी भी चली आ रही है कि प्रत्येक बालक वैसा ही बन जाता है जैसा कि समुदाय के बड़े लोग उसे बनाना चाहते हैं। देखिए कहने का मतलब मान लीजिए आपका समुदाय जिस समाज में रहते होंगे उस समाज में मान लीजिए अच्छे व्यक्ति होंगे तो बालक भी उसी का मतलब अनुकरण करके अच्छा बनना चाहता है। मान लीजिए किसी का समाज ऐसा होगा जो चोर डाकू का होगा या मतलब गलत शराब पीने वाला ये सब होगा तो बच्चा वही बनेगा। तो वही कह रहा है, इसीलिए यह कहावत अभी भी चलती आ रही है कि प्रत्येक बालक वैसा ही बन जाता है जैसा कि वह समुदाय के बड़े लोग उसे बनाना चाहते हैं। वास्तविकता यह है कि बालक जन्म से लेकर केवल पारिवारिक वातावरण में ही विकसित नहीं होता है, मतलब परिवार में विकसित नहीं होता है, बल्कि उसे विकास में समुदाय की गहरा प्रभाव पड़ता है। देखिए आप जिस वातावरण में रहिएगा ना वैसा ही आपका मतलब मतलब होगा, समझे। मान लीजिए आप परिवार में ही नहीं, मान लीजिए आपका परिवार अच्छा है लेकिन आपका समुदाय खराब होगा तो आप उसी के साथ मतलब उसी के अनुसार बन जाइएगा। क्योंकि देखिए अब कितना, मान लीजिए सिंपल समझिए, मान लीजिए आप घर में रहते हैं तो अच्छा व्यवहार करते हैं, लेकिन मान लीजिए घर से बाहर जाइएगा, वहाँ पर जाइए गाली गलौज जैसा भी होगा तो आप उसे खराब हो जाएगा। तो वही यहाँ पर कह रहा है कि वास्तविकता यह है कि बालक जन्म से लेकर केवल पारिवारिक वातावरण में ही विकसित नहीं होता है, बल्कि उसके विकास में समुदाय के समुदाय के गहरा प्रभाव पड़ता है। समुदाय आधारित शिक्षा को समुदाय की शिक्षा अथवा समुदाय में सीखने तथा विकास करने की शिक्षा रूप में जाना जाता है। कि समुदाय, जो समुदाय आधारित शिक्षा है ना, इसको सामुदायिक शिक्षा भी कह सकते हैं या समुदाय की शिक्षा उसी को बोल देंगे, अथवा समुदाय में सीखने तथा विकास करने की शिक्षा के रूप में जाना जाता है। फिर लिखा है सामुदायिक शिक्षा व्यक्तियों एवं समूहों को औपचारिक एवं अनौपचारिक रूप से सामाजिक विकास के कार्यों को सीखने एवं विकसित करने हेतु एक संगठित योजना है। देखिए जो सामाजिक सामुदायिक आधारित जो शिक्षा है ना, सामुदायिक शिक्षा व्यक्तियों और समूह को औपचारिक एवं अनौपचारिक रूप से, मतलब इसमें आप टाइम फिक्स कर सकते हैं कि इतना बजे तुम आओ। मान लीजिए अभी के समाज में कोई आदमी बोल दिया कि हम अपना समाज में एक विद्यालय खोलेंगे तो उसका तो टाइम फिक्स ना होगा, तो वही करा है। या ऐसा भी होगा कि उसका टाइम नहीं फिक्स होगा तो अनौपचारिक, तो वही करा है कि सामुदायिक शिक्षा व्यक्तियों एवं समूहों को औपचारिक एवं अनौपचारिक रूप से सामाजिक विकास के कार्यों को सीखने एवं विकसित करने हेतु एक संगठित योजना है। फिर लिखा है सामान्यतः समुदाय आधारित शिक्षा विभिन्न सामुदायिक कार्यक्रम एवं गतिविधियों के द्वारा बालकों को व्यक्तित्व का विकास करती है। मान लीजिए देखिए आप इस समाज में रहते होंगे तो विभिन्न प्रकार के क्या होता है कि गतिविधि होता है, विभिन्न प्रकार का सामुदायिक कार्यक्रम होता है, समझे, जिसके द्वारा बालकों के व्यक्तित्व में क्या विकास किया जाता है। फिर लिखा है समुदाय शिक्षा का मुख्य उद्देश्य सामुदायिक कार्यों के माध्यम से विभिन्न आयु वर्ग के बालकों की सामुदायिक एवं सामाजिक क्षमता को विकसित कर उनके जीवन की गुणवत्ता में सुधार करना। यानी कहने का मतलब हुआ कि जो सम, जो समुदाय आधारित शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है कि सामुदायिक कार्यों के माध्यम से विभिन्न आयु वर्ग के बालकों की सामुदायिक एवं सामाजिक क्षमता को विकसित कर उनके जीवन की गुणवत्ता में सुधार करना है। फिर लिखा है स्थानीय समुदाय के द्वारा वंचित बालकों एवं समान बालकों के एक साथ विशेष रूप से काम करने का अवसर दिया जाता है। यानी कहने का मतलब हुआ कि जो भी मान लीजिए कोई ऐसा बालक है जो थोड़ा कम विकलांग है या ये सब है, तो उसके साथ समान बालक के साथ उसके साथ काम करने के लिए अवसर दिया जाता है, मतलब स्थानीय समुदाय के द्वारा, जिसमें भेदभाव खत्म हो। वही समावेशी शिक्षा लिखा था ना आपके क्वेश्चन में, तो वही हो गया।
जिसके द्वारा बालक अपने समुदाय के तरीकों को अपनाकर अपने दृष्टिकोण, व्यवहार तथा बोलचाल में परिवर्तन करता है। मतलब जो अब गलत होगा तो आपका समाज अच्छा होगा तो आप भी अपने व्यवहार में चेंज कर लीजिएगा। अब देखते हैं समुदाय आधारित शिक्षा का अर्थ क्या है, मतलब meaning of community based education. लिखा है समुदाय अंग्रेजी भाषा के कम्युनिटी शब्द का हिंदी रूपांतरण है। इस कम्युनिटी शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के दो शब्द कॉम तथा म्यूनिस से हुई है, जिसमें कम का अर्थ एक साथ तथा म्यूनिस का अर्थ सेवा करना होता है। देखिए मतलब साथ मिलके जो सेवा करते हैं उसी को हम लोग क्या कहते हैं, समुदाय कहते हैं। मतलब साथ मिलकर जब हम सेवा करते हैं अपने समुदाय के लिए, वो क्या होता है, वही हमारा क्या होता है, कम्युनिटी होता है। तो वही करा है कि समुदाय अंग्रेजी भाषा के कम्युनिटी शब्द का हिंदी रूपांतरण है। इस कम्युनिटी शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के दो शब्द कम तथा म्यूनिस से हुई है, जिसका अर्थ कम का अर्थ एक साथ तथा म्यूनिस का अर्थ सेवा करना होता है। देखिए यहाँ पर पूछ देगा कम्युनिटी मतलब की उत्पत्ति किस दो शब्द से हुई, तो याद रखिए कम तथा म्यूनिस से, समझे। अर्थात समुदाय का शाब्दिक अर्थ हुआ साथ साथ मिलकर सेवा करने से, मतलब साथ साथ मिलकर सेवा करने से। समुदाय आधारित शिक्षा का अर्थ है समाज में साथ साथ मिलकर सीखने तथा विकास करने के शिक्षा के रूप में जाना जाता है। अब देखते हैं समुदाय आधारित शिक्षा के गुण। लिखा हुआ है समुदाय आधारित शिक्षा के निम्नलिखित गुण है। पहला है समुदाय आधारित शिक्षा में उपयुक्तता के सिद्धांत को महत्व जाता है। मतलब आप समा मतलब समुदाय आधारित जो शिक्षा होता है कि आप कोई चीज़ सीखिएगा उसका क्या उपयोग कर सकते हैं, इसका महत्व दिया जाता है। दूसरा आपका है कि सम, समुदाय के आधार पर प्राप्त की हुई शिक्षा उन लक्ष्यों पर बल देती है जो व्यक्ति द्वारा व्यक्ति तथा समुदाय दोनों के लिए लाभकारी हो। मतलब समुदाय आधारित शिक्षा में ऐसा शिक्षा पर बल दिया जाता है जो क्या हो कि जो व्यक्ति तथा समुदाय दोनों के लिए क्या हो, लाभकारी हो। तीसरा पॉइंट है आपका कि समुदाय आधारित शिक्षा बालक को उनमें अधिकारों तथा कर्तव्यों का ज्ञान कराता है। देखिए मतलब आपका क्या अधिकार है, क्या कर्तव्य है, इसका ज्ञान कराता है। चौथा आपका है कि समुदाय आधारित शिक्षा बालक को आत्मनिर्भर तथा उत्तरदायित्वपूर्ण कार्य करने हेतु रचनात्मक कार्य का अवसर देती है। मतलब जो समुदाय आधारित शिक्षा क्या करती है कि बालक को आत्मनिर्भर तथा उत्तरदायित्वपूर्ण कार्य करने हेतु रचनात्मक कार्य का अवसर देती है। पांचवा आपका है कि समुदाय आधारित शिक्षा अर्थयुक्त होती है, मतलब उसका अर्थ होता है, समझे आप, शिक्षा कुछ ना कुछ उसका अर्थ होता है। छठा आपका है कि समुदाय आधारित शिक्षा में क्रियात्मक सिद्धांत पर विशेष बल दिया जाता है। मतलब क्रिया करके बताया जाता है कि आप क्रिया करके सीखिए, तो वही करा है कि समुदाय आधारित शिक्षा में क्रियात्मक सिद्धांत पर विशेष बल दिया जाता है। मतलब आप खेती करके कैसे कीजिएगा, ये सब चीज़ बताया जाता है कि आप कोई चीज़ तो क्रियात्मक तो क्रिया करके मतलब बताया जाता है। सातवां आपका है कि समुदाय आधारित शिक्षा बालक के वास्तविक जीवन के अनुभवों से परिचित कराती है कराती है। बालक वस्तुओं का प्रत्यक्ष रूप से निरीक्षण करता है, जिससे उसे वस्तुओं के विषय में सही ज्ञान मिल जाता है। मान लीजिए कोई चीज़ के बारे में बताना है तो वास्तविक अनुभव क्या आ जाता है, जिससे बच्चा प्रत्यक्ष रूप से उसका क्या करता है कि निरीक्षण करता है, जिससे वस्तुओं के विषय में उसे क्या मिलती है, सही जानकारी मिलती है। आठवां है आपका कि सामुदायिक शिक्षा के द्वारा बालक के उन आदर्शों गुण का विकास होता है जो एक आदर्श नागरिक के लिए जरूरी है। मतलब एक आदर्श मतलब कैसे बोलना है, कैसे ये सब चीज़ का विकास कराया जाता है। और नौवां आपका है कि समुदाय आधारित शिक्षा बालक में अपनी संस्कृति एवं सभ्यता का ज्ञान कराती है, समझे। तो ये आपका गुण हो गया इसका। अब देखते हैं समुदाय आधारित शिक्षा के दोष।
लिखा है समुदाय आधारित शिक्षा के निम्नलिखित दोष है। पहला है समुदाय आधारित शिक्षा अपनी स्वार्थ सिद्धि के लिए शिक्षा को अपने हाथ का खिलौना बना देती है। दोष क्या है कि समुदाय आधारित शिक्षा क्या करती है, अपनी स्वार्थ सिद्धि के लिए शिक्षा को अपने हाथ का खिलौना बना देती है। दूसरा है आपका कि समुदाय आधारित शिक्षा सांप्रदायिक भावना को प्रोत्साहित करती है, जिससे बालकों में संकुचित दृष्टिकोण तथा संकीर्ण सांप्रदायिकता की भावना विकास। देखिए कहने का मतलब अपने सांप्रदायिक मतलब अपने जो उसका जो अथी अथी होगा उसका मतलब क्या करता है कि प्रोत्साहित करता है, दूसरे के बारे में नहीं बताएगा, समझे, कि अपना कैसे विकास होगा, जिससे क्या होगा कि बालक का संकुचित दृष्टिकोण तथा संकीर्ण सांप्रदायिकता की भावना वो अपने मतलब सांप्रदायिकता के बारे में सोचेगा, दूसरा के बारे में नहीं सोचेगा, समझे। तो ये एक दोष है। तीसरा आपका है कि संकुचित दृष्टिकोण एवं सांप्रदायिकता भावना के विकसित हो जाने के कारण लोकतांत्रिक भावना के विकास में बाधा उत्पन्न है। मान लीजिए आप सोच लीजिएगा तो दूसरा धर्म के बारे में आप पॉजिटिव नहीं सोचिएगा, समझे, अपने धर्म के बारे में सोचिएगा। तो वही कह रहा है कि संकुचित दृष्टिकोण एवं सांप्रदायिक भावना के विकसित होने के कारण लोकतांत्रिक भावना के विकास में बाधा उत्पन्न करती है, ये जो Community Based Education है। फिर आपका चौथा है, कभी-कभी समुदाय आधारित शिक्षा अपनी श्रेष्ठता को बनाए रखने के लिए बालकों में अंधविश्वास का विकास कर देती है, जिससे एक समुदाय के लोग दूसरे समुदाय के लोग सदस्यों के प्रति आक्रामकता का दृष्टिकोण अपनाते हैं, जो सही नहीं है। मतलब कहने का मतलब हुआ कि कभी-कभी समुदाय आधारित शिक्षा क्या करती है, अपनी श्रेष्ठता को बनाए रखने के लिए, मतलब अपना हम ऊंचा है, अच्छा है, हमारा समुदाय अच्छा है, उसके लिए क्या करती है, बालकों में अंधविश्वास का विकास कर देती है, जिससे एक समुदाय के लोग दूसरे समुदाय के सदस्य के प्रति आक्रामकता का दृष्टिकोण अपनाते हैं, जो सही नहीं है। मान लीजिए कोई गलत अफवाह फैला देता है, समझे, जिससे राइट भी हो जाता है। पांचवा आपका है कि समुदाय आधारित शिक्षा कभी-कभी तानाशाही नीति को अपनाती है कि हमको ये है तो इसीलिए इसमें दोष है। आइए अब देखते हैं कि समुदाय आधारित शिक्षा को बढ़ावा देने में शिक्षक की भूमिका। लिखा है समुदाय आधारित शिक्षा को बढ़ावा देने में शिक्षक की निम्नलिखित भूमिका होती है। पहला है कि शिक्षक सामुदायिक शिक्षा के द्वारा बालक के समक्ष समाज सेवा, ईमानदारी, न्याय इत्यादि आदर्श गुणों एवं सहयोग, सहयोगपूर्ण उदाहरण प्रस्तुत करना चाहिए, जिससे वह समुदाय के साथ सामंजस्य स्थापित करके उनकी उन्नति के यथाशक्ति सहयोग दे सके। मैंने कहने का मतलब है कि शिक्षक सामाजिक शिक्षा के द्वारा क्या करे कि बालकों के समक्ष समाज सेवा, ईमानदारी, न्याय इत्यादि आदर्श गुणों एवं सहयोगात्मक उदाहरण प्रस्तुत करना चाहिए, जिससे वह समुदाय के साथ सामंजस्य स्थापित करके उसकी उन्नति में यथाशक्ति सहयोग दे सके। दूसरा आपका है कि बालक को बनाने एवं बिगाड़ने में समुदाय आधारित शिक्षा की अत्यधिक महत्वपूर्ण भूमिका होती है, इसीलिए शिक्षक का कर्तव्य है कि बालक को बुरे वातावरण से बचाकर अच्छे से अच्छे शैक्षिक वातावरण प्रस्तुत किया जाए, जिससे बालक के व्यक्तित्व का सही दिशा में सही सही दिशा में सबसे उत्तम विकास होगा। यानी कह रहा है कि जो देखिए कोई भी बालक के बिगाड़ने और बनाने में समुदाय आधारित शिक्षा की महत्वपूर्ण भूमिका। मान लीजिए आपका समुदाय में जैसा शिक्षा दिया जाएगा, समुदाय जैसा शिक्षा आपको देगा वैसा क्या होगा आपका, मतलब आप अच्छा देगा तो आप अच्छा बनेगा, खराब देगा तो खराब बनेगा। तो वही कह रहा है कि बालक को बनाने एवं बिगाड़ने में समुदाय आधारित शिक्षा की अत्यधिक महत्वपूर्ण भूमिका होती है, इसीलिए शिक्षक का कर्तव्य है कि बालक को बुरे वातावरण से बचाकर अच्छे से अच्छे शैक्षिक वातावरण प्रस्तुत किया जाए, जिससे बालक के व्यक्तित्व का सही दिशा सबसे अच्छा उत्तम विकास हो।
तीसरा आपका है समुदाय आधारित शिक्षा को प्रभाव प्रभावशाली बनाने के लिए यह जरूरी है कि वह परिवार, स्कूल तथा राज्य जैसी महत्वपूर्ण संस्थाओं के साथ निकट निकटतम संपर्क स्थापित करे। इसके लिए शिक्षक को अधिक से अधिक सहयोग प्रदान करना चाहिए। चौथा आपका है कि शिक्षक का यह कर्तव्य है कि समुदाय आधारित शिक्षा को अपने प्रभाव को मात्र विशेष समुदाय अथवा जाति से सीमित न रखकर अन्य समुदाय तक प्रेषित करने का प्रयत्न करना चाहिए। पांचवा आपका है कि समुदाय आधारित शिक्षा बालक की जरूरतों एवं समाज की मांग, समाज की मांग के अनुसार, यहाँ एगो मांग काट दीजिएगा, मांग के अनुसार होना चाहिए। इसके लिए शिक्षक बच्चों को वैसी शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए जो संपूर्ण समुदाय के लिए उत्तम हो। ना तो आप मान लीजिए ऐसा विशेष कर विशेष समुदाय के लिए कीजिए तो फिर दिक्कत हो जाएगा। आइए हम निष्कर्ष देखते हैं। लिखा हुआ है, उपरोक्त विवरण से यह स्पष्ट होता है कि समुदाय आधारित शिक्षा वर्तमान समय के लिए बहुत जरूरी है। बालक को बनाए एवं बिगाड़ने में समुदाय आधारित शिक्षा की अत्यधिक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसीलिए शिक्षक का कर्तव्य है कि बालक को बुरे वातावरण से बचाकर अच्छे से अच्छे शैक्षिक वातावरण प्रस्तुत किया जाना चाहिए, जिससे बालक का व्यक्तित्व का विकास सही दिशा में। देखिए ये आपका हो गया। अब इसमें जितना भी आपको देखिए, हम सी टेन का आप चार पाँच क्वेश्चन बता के इसको हम खत्म कर देंगे, समझे। तो हम सी टेन खत्म करके उसके बाद जो सी नाइन और सी एट में जो क्वेश्चन बचा हुआ है और आपका इलेवन जो आपका ऑप्शनल पेपर है उसका बताएंगे और मेथड का कुछ बताएंगे, तो आपका सेकेंड ईयर का बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा, समझे। तो थैंक यू.